हाय, मैं हूं Vikash Kumar Singh, student of third year BAMS, bachelor of Ayurveda medicine and surgery. बहुत लोगों ने मुझसे ये सवाल किया कि BAMS ही क्यों किया, BDS भी कर सकते थे, BHMS भी कर सकते थे, या अब्रॉड में MBBS भी कर सकते थे, तो आयुर्वेद ही क्यों किया? तो रियलिटी ये है कि जिनको MBBS नहीं मिलता, या तो वो BAMS कर लेते हैं, या तो वो BDS कर लेते हैं, या BHMS कर लेते हैं, या अब्रॉड में MBBS। अब मिडिल क्लास फैमिली के पास इतना पैसा होता नहीं है जो कि वो MBBS कर ले प्राइवेट से। और सबसे ज्यादा उनके साथ बुरा होता है जो लोग जनरल कैटेगरी वाले हैं, उनका बहुत अच्छा मार्क्स आते हुए भी MBBS नहीं मिल पाता। तो क्या करें, कुछ तो करना होगा। तो मैंने भी बहुत सोच समझकर BAMS चुना। क्यों चुना मैंने, तो इसके पीछे मैं लॉजिक समझिए। BAMS करने के बाद आप कहीं भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, दो से चार जगह चेंबर खोल कर बैठ सकते हैं कम से कम इंस्ट्रूमेंट के साथ। सुबह में यहाँ तो शाम को वहां। अगर आप BDS करते हैं तो बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा आपको चेंबर खोलने के लिए, बड़ी-बड़ी मशीनें खरीदनी होंगी, लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आता है। ऊपर से आपका चेंबर भी सिमट कर रह जाएगा। ज्यादा से ज्यादा आप एक चेंबर, और अगर ज्यादा चल गया तो दो चेंबर, फिर मशीन भी आपको दो चाहिए। और क्या है ना, इस लाइन में पेशेंट बहुत कम है। आप खुद ही आसपास देख सकते हैं कि दांतों के तकलीफ से कितने ही लोग गुजरते हैं। उससे ज्यादा तो आदमी के पास बहुत सारी बीमारी है पूरी बॉडी में। अभी देख लो, कोरोना का सीजन है तो सबसे ज्यादा डिमांड फिजिशियंस की है। तो BAMS करके आप फिजिशियन बन सकते हो, बट BDS करके आप फिजिशियन नहीं बन सकते। और जब कोरोना का रिक्रूटमेंट हो रहा था तो शायद ही मुझे देखने को मिला कोई BDS आया हो, तो मुझे देखने को नहीं मिला कि BDS का रिक्रूटमेंट भी हुआ। MBBS का, BAMS का, BHMS का मुझे देखने को मिला, लेकिन लेकिन BDS का नहीं देखने को मिला मुझे। दूसरी बात ये कि BDS वाले स्टेथोस्कोप को बहुत मिस करते हैं। मेरा एक दोस्त है, वो बोल रहा है कि काश मैं BAMS ही कर लेता। मैं भी बहुत कंफ्यूज था जब मुझे BDS और BAMS दोनों ही मिल रहा था। और मम्मी बोल रही थी कि क्या जिंदगी भर दांत साफ ही करता रह जाएगा लोगों का। मतलब ये बनना हो तो अल्लाह वाला डॉक्टर बनो। तो साफ-साफ इशारा मुझे ये मिल रहा था कि मुझे BAMS ही करना है। तो बात करते हैं abroad-MBBS की। तो देखिए, मैंने बहुत पता किया है और मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो रशिया में और चाइना में दोनों जगह में MBBS कर रहे हैं। ज्यादा से ज्यादा 20 से 25 लाख मैक्सिमम, और कितना 30 लाख, इतने में आपका MBBS हो जाता है। बट आप इंडिया में प्रैक्टिस नहीं कर सकते जब तक कि आप MCI का एग्जाम क्लियर नहीं कर लेते तब तक। चलिए थोड़ा इलाबोरेट करके समझाता हूं। बहुत लोगों ने मुझे ये भी पूछा कि अब्रॉड से MBBS करूं या BAMS, तो मैं इसके बारे में थोड़ा खुलकर बात करना चाहूंगा। बहुत सारे student Russia, Nepal, China, Ukraine, Philippines चले जाते हैं MBBS करने के लिए, बट वो जो डिग्री लेकर आते हैं इंडिया में उसका कोई वैल्यू नहीं है।
जब तक कि आप स्क्रीनिंग टेस्ट पास ना कर जाओ। अगर आप पास करें तो ही इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हो। तो बहुत लोग ये पूछेंगे, जहां से मैंने एमबीबीएस किया है क्या वहां पे मैं प्रैक्टिस कर सकता हूं? नहीं, आपका वीजा खत्म हो चुका होगा और आपको फिर गवर्नमेंट वीजा भी नहीं देगी कि आप जो है वहां पे प्रैक्टिस कर सको। और अगर आप पास नहीं किए तो वो सर्टिफिकेट सिर्फ भूजा खाने लायक हो जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि ये एग्जाम 18 से 20 प्रतिशत लोग ही पास कर पाते हैं। तो मैंने जैसा बताया कि मेरे काफी दोस्त हैं चाइना में और रशिया में जो कि वहां एमबीबीएस कर रहे हैं, तो वो कहते हैं यार बहुत दिक्कत है, कम्युनिकेशन गैप, बहुत सारे प्रैक्टिकल्स नहीं हो पाती। सिंपल ये कि उनका कहना है कि मजा नहीं आता। तो अगर उस हिसाब से देखा जाए तो BAMS is the best option. और मैं बहुत खुश हूं कि मैंने BAMS किया। अगर आप जरा भी कंफ्यूज हैं BAMS के लिए तो मैं आपको सच सच बता रहा हूं कि BAMS is the best option. मैं खुद कर रहा हूं और मैं बहुत संतुष्ट हूं। abroad-MBBS का इतना तारीफ करती है, इतना तारीफ करती है जैसे कि वही जन्नत हो। सुंदर सुंदर लड़कियां दिखा के आपको एडमिशन कराने लेकर चली जाएंगी वहां पे। एक एक बच्चों से दो दो लाख रुपया और ऊपर से कॉलेज से कमीशन अलग से। तो भैया इनके झांसे में मत पड़िए। अगर जाना ही हो ना तो खुद चले जाइए, खुद पता करिए, लेकिन इन कंपनियों के साथ मत जाइए, आपका पैसा डूब जाएगा। अगर आप सही में भैया इंटेलिजेंट हो तो ड्रॉप कर लीजिए, एक साल ड्रॉप ही तो जाएगा। अगर एक साल से आपका पूरा जिंदगी सुधर रहा है तो क्यों ना ड्रॉप किया जाए। मैंने भी ड्रॉप किया है, सब करते हैं ड्रॉप। आपका दो साल क्लास इलेवन ट्वेल्व का एग्जाम पास नहीं कर पा रहे हो नीट से, आपको क्या लगता है कि पूरे छह साल का एमसीआई का जो एग्जाम है, जो एमसीआई का एग्जाम है वो छह साल का कोर्स आप पास कर जाओगे? उसके लिए फिर अलग से आपको कोचिंग लेनी पड़ेगी। बहुत माथा मारी है भाई। खैर अब बात करते हैं होम्योपैथी, BHMS मतलब bachelor of homeopathy medicine and surgery. तो भैया कुछ लोग बोलेंगे कि मैं BHMS क्यों नहीं किया, तो देखिए इसमें सर्जरी नहीं है। जी हाँ, इसमें सिर्फ एमडी है, मतलब master of drugs, not MS, master in surgery. Master in surgery BAMS में है। तो भैया अगर आपको सर्जन बनना है तो BAMS करिए, और BAMS करने के बाद, BAMS करने के बाद आप एमडी या एमएस कर सकते हो। अधिक जानकारी के लिए ये वाला वीडियो देखिए। ये सब जो मैंने अभी बात किया है वो है डॉक्टर बनने का प्रोसेस। बहुत लोग क्या करते हैं, बीएससी कर लेते हैं, pharmacy कर लेते हैं, बट इसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि आपको जॉब ढूंढना पड़ेगा, और अगर जॉब मिलती भी है तो बहुत कम सैलरी पे आपको काम करना होगा। और इंडिया में तो जॉब का इतना किल्लत है कि आप तो जानते ही होंगे। अगर आप बीएससी कर लेते हो, फिर उसके बाद आप फिर आप करोगे एमएससी, फिर बी फार्मा से कुछ होगा नहीं, आपको या तो करना पड़ेगा एमबीए या फिर एम फार्मा, तब एक कुछ हद तक सैलरी आपको अच्छी मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक कजन ब्रदर है, वो बी फार्मा करके एमबीए करके अभी बहुत अच्छा और अभी बहुत अच्छा जॉब कर रहा है। अगर आपको पसंद है pharmacy के बारे में तो जाइए उसके पेज को लाइक करिए, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, हो सके तो उसके पेज को लाइक कर लीजिएगा। डॉक्टर बन जाओगे तो उसके बाद अगर नौकरी नहीं लगती है तो आप क्या कर सकते हो? तो सिंपल सी बात है, आप चेंबर में बैठ के पूरा का पूरा जिंदगी आप पेशेंट को इलाज कर सकते हो। अगर नौकरी नहीं लगी तो डॉक्टर बन के आप चेंबर में पूरा जिंदगी इलाज भी कर सकते हो। भूखा नहीं मरोगे, बेरोजगार भी नहीं मरोगे, इसकी तो गारंटी है भैया। बट इसके अलावा अगर आप कुछ करते हो तो नौकरी ढूंढते ढूंढते आपका पसीना। तो यही सब सोचकर मैंने BAMS किया। अगर आप नेचर के साथ हो, नेचर से प्यार करते हो, फूल पौधों के साथ रहना चाहते हो, हर्ब्स के साथ रहना चाहते हो, नेचुरल चीजों के साथ रहना चाहते हो, तो BAMS करिए। कौन रोक रहा है आपको? अगली वीडियो में बात करेंगे मिथ्स रिगार्डिंग BAMS। बहुत लोगों का बहुत सारा प्रॉब्लम है BAMS के बारे में, बहुत सारे कंफ्यूज होते हैं बच्चे लोग, बहुत सारी ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं जो कि इंस्टाग्राम पे मुझसे हर रोज पूछे जाते हैं। वही एक कॉमन कॉमन क्वेश्चंस, तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, तो अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लो यार। अच्छा लगा हो तो लाइक करिए। तो देखते रहिए द Ayurveda Vlog.